नमस्कार सभी को। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि अगर आप SSC CGL 2024 के एस्पायरेंट हैं तो आपको इंग्लिश किस तरीके से प्रिपेयर करना है। अभी फिलहाल एग्जाम होने में सात से आठ महीने का वक्त है, तो जो भी बातें मैं इस वीडियो में करूंगा ये सारी बातें इस चीज़ के मद्देनज़र होंगी कि एग्जाम होने में इतना वक्त है और इसी वक्त में आपको जीरो से टॉप लेवल तक पहुंचना है। तो देर नहीं करते हैं, आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सिलेबस और वेटेज के बारे में। तो सिलेबस के रिगार्डिंग दो बातें आपको ध्यान में रखनी है। पहली चीज़ कि जो भी सवाल आपके पेपर में आएंगे इंग्लिश में वो सारे टेंथ लेवल के क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। तो टेंथ लेवल तक अगर आपने इंग्लिश पढ़ी है तो आपको इंग्लिश कभी भी बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं लगेगा। लेकिन बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो हिंदी मीडियम से होते हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा इंग्लिश पढ़ने का मौका नहीं मिला होता है, लेकिन उनके लिए थोड़ा सा मुश्किल तो हालांकि होगा। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट बात उनके लिए मैं कहना चाहूँगा, अगर आप मेहनत करते हैं ना सही से, कंटिन्यूटी, लगातार आप मेहनत कर रहे हैं, तो आप उस बच्चे से कहीं ज़्यादा स्कोर ला सकते हैं जो बचपन से लेकर अभी तक हर रोज़ इंग्लिश पढ़ रहा है। जी हाँ, SSC CGL का सिलेबस इतना अच्छा है, इतना अच्छा स्कोप देता है ये हर एक एस्पायरेंट को कि यहाँ पे जो मेहनत करेगा ना उसी के मार्क्स आएंगे। जो टैलेंटेड है उससे बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, मेहनत से आप हर चीज़ को ओवरकम कर सकते हैं। और दूसरा पॉइंट ये कि इंग्लिश का जो पेपर होता है ना उसमें आपकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग ऑफ इंग्लिश को चेक किया जाता है। आपको इंग्लिश में बहुत अच्छा स्कोर करने के लिए बहुत एडवांस लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग की जरूरत बिल्कुल भी नहीं होती, इस बात को ध्यान रखिए। अब बात करते हैं वेटेज की। तो इंग्लिश के आते हैं 45 क्वेश्चंस, मैथ्स के आते हैं 30 क्वेश्चंस, रीजनिंग के आते हैं 30 क्वेश्चन और जीके के आते हैं 25 क्वेश्चंस। तो क्लियरली इंग्लिश का वेटेज सबसे ज़्यादा है। तो अगर आपका हर सब्जेक्ट का लेवल सेम है, मतलब मैथ्स, रीजनिंग, जीके, इंग्लिश सब बिल्कुल सेम लेवल पे है, तो आपको सबसे ज़्यादा वक्त इंग्लिश को देना है। ध्यान रखिएगा इस बात का। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि मैथ्स का जो लेवल है ना वो सीजीएल का, वो पहले से थोड़ा सा नीचे आ गया है, लेकिन इससे ठीक उल्टा हुआ है इंग्लिश में। जहां तक मैंने ऑब्जर्व किया है इंग्लिश का लेवल पहले से इंक्रीज हो गया है, तो अब वेटेज भी इंक्रीज हो गया है और लेवल भी इंक्रीज हो गया है। तो आपको मेहनत ज़्यादा इंग्लिश पे करनी ही पड़ेगी। इंग्लिश की एक खासियत है, अब इसको खासियत कहिए या बुराई कहिए, कुछ भी कह सकते हैं, कि इंग्लिश में क्या है ना, आपको क्वेश्चन छोड़ने का मन नहीं करेगा। मैथ्स में क्या होता है, कोई क्वेश्चन आपने देखा, आपको आइडिया ही नहीं है कैसे सॉल्व होगा, आप उसको स्किप करके निकल गए, या फिर कोई कैलकुलेशन आप करना शुरू किए, आपको आंसर तक आप नहीं पहुंच पाए, आप क्वेश्चन छोड़ के निकल गए, तो वहां पे रॉन्ग ऑप्शन को टिक करने का प्रोबेबिलिटी कम होता है। इंग्लिश में क्या होता है ना, आपको क्वेश्चन स्किप करने में मोह लगेगा, आपको लगेगा कि यार ये टॉपिक तो मैंने पढ़ा था, एक या दो ऑप्शन तो मैं एलिमिनेट कर पा रहा हूँ, एक थोड़ा तुक्का मार देता हूँ, सही हो जाएगा तो मजा आ जाएगा। तो इंग्लिश में नेगेटिव मार्किंग होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। एक क्वेश्चन आपने गलत किए, आपके चार मार्क्स चले जाते हैं और आपका रैंक 200 से 300 नीचे आ जाएगा। इसीलिए इंग्लिश को बहुत ध्यान से पढ़ना जरूरी है और 45 क्वेश्चंस में से कम से कम 40 प्लस क्वेश्चन आपका सही होना ही चाहिए अगर आप टॉप लेवल की पोस्ट लेना चाहते हैं। मिनिमम 40 क्वेश्चन आपको सही करने ही पड़ेंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपको मॉक टेस्ट की जरूरत है तो टेस्टबुक डॉट कॉम पे आपको बेस्ट क्वालिटी मॉक्स मिलते हैं किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए। फिलहाल टेस्टबुक पे एक सेल भी चल रही है जिसके तहत आप एक साल का टेस्टबुक का पास ले सकते हैं दो सौ तिरसठ रुपये में और एक साल का टेस्टबुक का पास प्रो ले सकते हैं महज तीन सौ इक्यावन।
रुपए में। पास प्रो लेना आपके लिए ज़्यादा प्रॉफिटेबल होगा, क्योंकि पास प्रो में जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के जितने भी सेट्स होते हैं वो आपको एज अ मॉक मिल जाते हैं, वहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। टेस्ट बुक बेस्ट है, ये बात सिर्फ मैं नहीं, बहुत सारे एस्पायरेंट्स, बहुत सारे एजुकेटर्स ने कहा है। तो अगर आप टेस्ट बुक का पास लेना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ जाके लीजिए और मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू कोड यूज़ कर लीजिएगा और वहाँ जाके मॉक टेस्ट दीजिए और जज कीजिए कि आप लाखों बच्चे के बीच में कहाँ पे स्टैंड करते हैं, क्योंकि मैक्सिमम बच्चे टेस्ट बुक का ही मॉक देते हैं। अब बात करते हैं प्रॉपर इंग्लिश की। तो देखिए, इंग्लिश वैसे तो एक लैंग्वेज है, लेकिन हम SSC एस्पायरेंट्स के लिए एक सब्जेक्ट है। तो ये लैंग्वेज और सब्जेक्ट के बीच में एक बैलेंस हमें स्ट्राइक करना होता है। कई बार ऐसा होगा कि आप इंग्लिश पढ़ना शुरू करेंगे, आप पढ़ते रहेंगे पढ़ते रहेंगे दिन रात, वो गलत तरीका है। मैं जैसा कि मैंने कहा कि आपको बहुत एडवांस नॉलेज नहीं चाहिए, आपको एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी है इंग्लिश की, जिससे कि आप अपना पेपर क्लियर कर सके, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा भी आपको ज्ञान अर्जन नहीं करना है, बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग भी नहीं डेवलप करनी है, इतना पढ़ लीजिए कि आपका काम चल जाए। अंग्रेजी भाषा की कितनी आपको समझ डेवलप करनी है और कितना सिलेबस है आपका, ये दोनों चीज़ें एक साथ आपके दिमाग में होनी चाहिए, ठीक है। तब जाके आप इंग्लिश को कम समय में तेजी से इंप्रूव कर पाओगे और एग्जीक्यूट भी कर पाओगे अपने पेपर में, नंबर अच्छे आएंगे और सिलेक्शन भी होगा आपका। अब बात करते हैं कि इंग्लिश में पूछा क्या जाता है। सबसे पहले आता है वोकेबलरी, फिर आता है ग्रामर, फिर आता है कॉम्प्रिहेंशन। वोकेबलरी मतलब कि आपको इंग्लिश के कितने वर्ड्स पता हैं, वर्ड्स पे आपका कितना कमांड है, कितना ज़्यादा आपका वर्ड पावर है, कितना ज़्यादा वर्ड आप याद रख पाते हैं, ठीक है, इसका एक टेस्ट है, ठीक है। दूसरा है ग्रामर। ग्रामर हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, चाहे आप हिंदी मीडियम से हैं, इंग्लिश मीडियम से हैं, ग्रामेटिकल रूल्स हम लोग हमेशा से पढ़ते हुए आ रहे हैं, उसी का टेस्ट है। एंड थर्ड इज कॉम्प्रीहेंशन, कि आप इंग्लिश पढ़ के समझ कितना पा रहे हैं, मतलब कि यहाँ पे आपकी अंडरस्टैंडिंग चेक होती है, ठीक है। अब क्या है ना, आज के टाइम में वोकैबुलरी और ग्रामर में अब कुछ भी ज़्यादा नया नहीं रह गया है SSC के पास एक्सप्लोर करने के लिए, ठीक है। रिपीटेड क्वेश्चन ही आते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही आते हैं, उसको अगर आप कर लेंगे आपका शायद एक भी क्वेश्चन ना छूटे। जो अब खेल बच गया है ना, वो बच गया है कॉम्प्रिहेंशन में। इंग्लिश का जो लेवल हाल फिलहाल में बढ़ा है, जो मैंने ऑब्जर्व किया है, वो इसी क्षेत्र में बढ़ा है। वोकेबुलरी में सेम है, ग्रामर में सेम है, कॉम्प्रिहेंशन सेक्शन में SSC ने अब एफर्ट करना शुरू कर दिया है। बढ़िया बढ़िया पैसेजेस, बढ़िया बढ़िया पैराजम्बल्ड, बढ़िया बढ़िया क्लोज टेस्ट आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें आपको एक्चुअल मोड टफ लग सकता है। अगर आपको नहीं अंडरस्टैंडिंग इंग्लिश की तो आप डेफिनेटली वहाँ पर मात खाएंगे, आपके नंबर कटेंगे, आपका सिलेक्शन उस पोस्ट पर नहीं हो पाएगा जिस पोस्ट पर आप चाहते हैं। तो आप बात करते हैं तैयारी कैसे करनी है। वोकैब के लिए आपको सिर्फ एक चीज करना है, किरण की बुक उठा लीजिए, उसमें जितना भी antonym, synonym, one substitution, idiom, phrases दिया हुआ है, सारे के सारे आपको याद होने चाहिए, चाहे आप जैसे याद कीजिए, अंडरस्टैंडिंग से याद कीजिए या गूगल में खोज के याद कीजिए या किसी न्यूज़पेपर से याद कीजिए, मुझे नहीं फर्क पड़ता। आपके वो सारे वर्ड्स टिप्स पे होने चाहिए, जैसा ही वर्ड वो बोला किसी ने, आपके दिमाग में उसका मीनिंग क्लिक करना चाहिए, ठीक है। जो बोलते हैं ना कि वो फोनेटिकली याद करो, तो रिलेट करके याद करो, तो सेंटेंस बना के याद करो, उसका यूज पहले कर लो तब याद करो, जैसे करना है करिए, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। वो सारे के सारे वर्ड्स आपके टिप्स पे होने चाहिए विद इन टू मंथ्स। दो महीने का समय मैं दे रहा हूं, सारा वोकैब आपको खत्म करना है, टारगेट बना लीजिए, सोइए नहीं, कम से कम दो दो घंटे आप हर दिन वोकैब रटिए, रटना पड़े जो करना पड़े, ठीक है। दूसरा, ग्रामर की अगर मैं बात करूं तो ग्रामर में आपको दो काम करना है। पहला, नीतू मैम की एक बुक आती है किडिंग अपस नीतू सिंह की वॉल्यूम वन, वो book much more than sufficient है ग्रामर के लिए, उससे ज़्यादा आपको बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है। बहुत लोग आपको और भी बुक सजेस्ट करेंगे, वो सब हायर लेवल ऑफ बुक्स हैं जिसका ssc से ज़्यादा नाता नहीं है। आपको सिर्फ नीतू मैम वाली बुक पढ़नी है ग्रामर के लिए, और जो प्रैक्टिस है वो आपको किरण की बुक से ही करनी है, उससे आपको प्रैक्टिस करनी है ग्रामर की, और पढ़ना है थियरी के लिए आप रेफर कर सकते हैं नीतू मैम की बुक, ठीक है। अब बात करते हैं रीडिंग, पैसेज, कॉम्प्रिहेंशन के लिए आप क्या करेंगे। उसके लिए आपको सबसे एक एकमात्र काम जो करना है दैट इज रीडिंग. रीडिंग, अब बात करेंगे सर हमें तो इंग्लिश पढ़ना आता नहीं है, आप बोलेंगे न्यूज़पेपर पढ़ने, मैगजीन पढ़ने, कहाँ से पढ़ेंगे? नहीं, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ पढ़ने के लिए। अगर आपको इंग्लिश पढ़ने में दिक्कत है, आपको पढ़ के समझ में नहीं आता है, तो सबसे पहले आप जो काम करेंगे वो है कि एक बायलैंग्वेज मैगजीन खरीद के लाएंगे। एक ऐसी मैगजीन जो एक पेज पे हिंदी में होता है, एक पेज पे इंग्लिश में होता है, या फिर एग्जैक्ट ट्रांसलेशन होता है हिंदी टू इंग्लिश, ठीक है। आप एक लाइन हिंदी में पढ़ेंगे या फिर पहले इंग्लिश में पढ़ेंगे, मतलब समझ आया तो ठीक, नहीं आया तब फिर उसको देखिए आप उसका हिंदी। आप पहले इंग्लिश पढ़िए, खुद मतलब उसका निकालिए, फिर देखिए क्या जो मैंने सोचा है वही उसका मतलब है, उसको देखिए, चेक कीजिए, गुड, या खुद को एक नंबर दीजिए, फिर अगला सेंटेंस पढ़िए, ठीक है। This is the most basic thing. अगर आपका अंडरस्टैंडिंग बिल्कुल लो है तो यहां से आपको शुरू करना है। आपने पंद्रह दिन ऐसा काम कर लिया ना, उसके बाद आपका ऐसा लेवल हो जाएगा कि आपको उस मैगजीन की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप आराम से न्यूज़पेपर पर जंप कर सकते हैं। हमारे लिए रीडिंग बोरिंग हो सकता है बट रीडिंग टफ नहीं है। बस आपको कुछ दिन पेशेंस के साथ एक घंटा बैठना है डेली, आपका रीडिंग हंड्रेड परसेंट इंप्रूव होगा। मैं इसका जीता जाता एग्जाम्पल हूं। आज के वक्त भी लगातार अगर आप मुझे आधा घंटा न्यूज़पेपर पढ़ने बोल दें तो मेरे सर में दर्द शुरू हो जाता है। आज भी मैं न्यूज़पेपर ब्रेक में पढ़ता हूँ, थोड़ा सा अभी पढ़ लिया, थोड़ा सा दोपहर में पढ़ लिया, थोड़ा सा रात में पढ़ लिया, ठीक है। आज भी मेरे सर में दर्द होता है, आपके सर में भी होगा दर्द, लेकिन जो टारगेट बना है कि हर दिन मुझे एक घंटा पढ़ लेना है किसी भी तरीके से, उस टास्क को खत्म करके ही सोइएगा। दिस इज कॉल्ड डिटर्मिनेशन. और डिटर्मिनेशन अगर आपके अंदर है तो आपको इंग्लिश में अच्छा परफॉर्म करने से कोई नहीं रोक सकता है दोस्त। अब मैं एक प्रैक्टिकल बात आपको बताता हूँ। देखिए, अभी आप जो भी इंग्लिश पढ़ेंगे अंडरस्टैंडिंग के लिए, कहीं भी आपको कोई इंग्लिश का सेंटेंस मिलेगा, हर एक वर्ड पे फोकस कीजिए, हर एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स पे फोकस कीजिए, हर एक सेंटेंस पे फोकस कीजिए, एक एक चीज को जानने समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। लेकिन जब आप मॉक देते हैं या जब आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठते हैं तब आप एक एक सब्जेक्ट पर फोकस नहीं करते हैं, आप रफ्तार में पढ़ते हैं और उसी में आप उसका मीनिंग समझने की कोशिश करते हैं। तो अल्टीमेटली गोल हमारा क्या हुआ? हमारा अल्टीमेट गोल ये है कि अगर हमें अपना कॉम्प्रिहेंशन रीडिंग सेक्शन अगर इंप्रूव करना है तो उसके लिए हमको तेजी से पढ़ के समझने की कैपेबिलिटी अपने अंदर डेवलप करनी पड़ेगी, है कि नहीं? तो हमारा अल्टीमेट गोल ये है। तो आप ये समझ के खुश मत हो जाइए कि भाई मैंने इंग्लिश में चार लाइन पढ़े, मुझे तो समझ में आ गया, मुझे तो मेरा तो इंग्लिश बहुत अच्छा है। नहीं, आपका टारगेट अभी पूरा नहीं हुआ है। आपका टारगेट तब पूरा होगा जब आप रफ्तार में पढ़ रहे हैं इंग्लिश, एक एक वर्ड पे फोकस भी नहीं कर रहे हैं, तब भी आपको मीनिंग क्लियर होता जा रहा है। और तब जाके जब आप क्वेश्चन से पहुंचेंगे, जो एब्स्ट्रैक्ट क्वेश्चन आते हैं कई बार, उसका आंसर दे पाएंगे तभी जब आपके मन में ओवरऑल जो समरी था पैसेज का वो उसका इमेज बन चुका है आपके दिमाग में, ठीक है। तो इसके लिए पहला स्टेप तो यही कि पहले आपको अपना अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना है, ठीक है। और ये रफ्तार में पढ़ के जो समझने की एबिलिटी है वो आपका प्रैक्टिस से डेवलप होगा, ठीक है। पंद्रह दिन आप शुरू में काम करेंगे, वो आपका आपका अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगा और उसके बाद भी आप कंटिन्यू करेंगे। बाद में आप न्यूज़पेपर पढ़ेंगे एक महीने, दो महीने, तीन महीने, तब जाके आपको रफ्तार में पढ़ने की आदत आपकी डेवलप होगी, रफ्तार में समझने की भी आदत डेवलप होगी। एंड then आपका एक क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा कॉम्प्रिहेंशन से जो कि गलत हो जाए, चाहे वो पैरा जम्बल्ड हो, क्लोज टेस्ट हो, पैसेज हो, कुछ भी हो। और यहां भी मैं यही बोलूंगा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और मॉक टेस्ट का वैल्यू यहां भी उतना ही है जितना बाकी सब्जेक्ट्स के लिए है, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के क्वेश्चन रिपीट होते हैं, आगे भी होते हैं, हमेशा होते रहेंगे, ठीक है। प्रैक्टिस भी आपको वहीं से करनी है। और एक चीज़, रट के याद करने की का जो काम है उसको ओल्ड फैशन हो गया है। अब आप प्रैक्टिस के थ्रू याद करने की कोशिश कीजिए। हर रूल को, हर वोकैब को आप रट के ही याद करेंगे ज़रूरी नहीं है। अगर आपने एक दो बार उस वर्ड को देख लिया ना, दो या तीन या तीन बार, अगर चार बार आपने बुक को खत्म कर दिया, वो वर्ड आपकी नज़र से चार बार गुजर गया, तो आपके दिमाग में वो फीड हो जाता है। तो रटने का थोड़ा सा ओल्ड फैशन हो गया है, ठीक है। लेकिन बेसिक मानता हूँ, स्टार्ट करने के लिए रटना ज़रूरी है, लेकिन जब आप एक लेवल अटेन कर लें उसके बाद आप प्रैक्टिस पे फोकस करें याद करने के लिए। आखिर में हिंदी मीडियम वाले दोस्तों से मैं ये बात कहना चाहूँगा कि जो बातें मैंने बताई, जो स्टडी मटेरियल और जो तरीका मैंने बताया, अगर उसको आप फॉलो करते हैं, एक महीने के अंदर आप डिफरेंस महसूस करेंगे कि मेरा इंग्लिश काफ़ी रफ्तार से इंप्रूव हुआ है। ये मैं आपसे वादा करता हूँ। लेकिन हर दिन करना है, टाइम फिक्स कर लीजिए, हर दिन इतना घंटा मुझे इंग्लिश को देना है तो देना है। कैसे नहीं इंप्रूव होगा? मेरा इंप्रूव हुआ है, हज़ारों हज़ारों हिंदी मीडियम वाले बच्चों का इंप्रूव हुआ है, तो आपका क्यों नहीं होगा? तो बस आपके सोच में फ़र्क है, आप सोच लीजिए कि हाँ मैं कर सकता हूँ तो आप कर लीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, बहुत जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। कहीं हो ही नहीं सकता।